हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे CLASS 12th के चैप्टर नंबर 10 के ऊपर एक Multiple choice questions की क्विज का पार्ट नंबर 2। इसमें हम लेके आए हैं 10 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं और पार्ट का नाम है Colonialism and the countryside, यानी कि उपनिवेशवाद और देहात। तो शुरू करते हैं क्विज को। पहला क्वेश्चन है, बंगाल में गांव के मुखिया को क्या कहते थे, यानी कि what was the head of the village in Bengal called. तो ए जो है ऑप्शन वो है मंडल, बी जोतदार, सी अमला और डी है जमींदार। तो आपको बताना है कि ए, बी, सी या डी में से कौन सा उत्तर जो है वो ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए मंडल। तो मंडल जो है वो गांव के मुखिया को बंगाल में कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर 2 है, बंगाल में वो कौन से कृषक थे जो स्वयं का हल लाते थे और जमीन लेकर खेती करते थे? What were the farmer in Bengal who bought their own plough and took land and did farming? तो ऑप्शन ए है जोतदार, बी है मंडल, सी है बटाईदार और डी है अमला। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा आंसर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका सही जवाब है सी बटाईदार, यानी कि बटाईदार वो लोग थे जो अपना स्वयं का हल लेके आते थे, दूसरों से ज़मीन लेकर उस पर खेतीबाड़ी करते थे और फिर उपज का आधा भाग जो है वो उस ज़मीन के मालिक को, अ, जो है वो दे देते थे। अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, यह चित्र जिसमें जोतदार का बड़ा घर दिखाया गया है किसने बनाया था? यानी कि ये साहूकार या जोतदार का बड़ा सा जो ये आप देख रहे हैं मकान दिखाया गया है, ये चित्र किसने बनाया था? Who made the picture, uh, which shown the large house of the tenant या जोतदार? तो इसका ऑप्शन ए है राजा रवि वर्मा, बी है चार्ल्स लुइस और सी है जॉर्ज चिनरी और डी है हेनरी बोन। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन से वो चित्रकार हैं जिन्होंने ये चित्र बनाया है जो उस समय के बंगाल की स्थिति को दर्शाता है। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी जॉर्ज चिनरी। तो जॉर्ज चिनरी वो व्यक्ति थे जिन्होंने, वो चित्रकार थे जिन्होंने इस चित्र को बनाया है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि एक बड़ा विशाल भवन जो है वो यहाँ पर दिखाया गया है, साथ ही इसके पास कुछ झोपड़ियाँ वगैरह भी दिखाई गई हैं जो कि एक आम आदमी की थी। तो वो दर्शा रहे हैं कि जब आम आदमी छोटी-छोटी झोपड़ियों में रहता थे उसकी जगह जो है उसी समय में जो जोतदार लोग थे, साहूकार लोग थे, वो बड़े-बड़े विशाल घरों में, विशाल भवनों में रहा करते थे। क्वेश्चन नंबर चार है, गांव में राजस्व निर्धारित करने की जिम्मेदारी किसकी थी? यानी कि who was responsible to determine the revenue in the village. तो ऑप्शन ए है जोतदार, बी है मंडल, सी बटाईदार और डी है जमींदार। तो कौन वो व्यक्ति था जोतदार, मंडल, बटाईदार या जमींदार में से जो गांव में राजस्व यानी कि जो कर होता था वो निर्धारित करता था? तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, जमींदार। तो जमींदार वह व्यक्ति होता था जिसे कंपनी द्वारा जो है काफ़ी सारे गांव जो हैं वो दिए जाते थे, जहां से वो राजस्व इकट्ठा करता था और कंपनी में जमा करता था। तो इसीलिए किस गांव से कितना राजस्व वसूल करना है ये निर्धारित जो है वहाँ का जमींदार किया करता था कि क्या जो है हमारे को कर इस गांव से वसूल करना है। तो कर के निर्धारण की जिम्मेदारी जो थी वो जमींदार की होती थी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, रैयत को लगान कौन देता था? यानी कि who use to pay लगान टू द रैयत। ऑप्शन ए है कोई नहीं, यानी कि नो वन। ऑप्शन बी है जोतदार, यानी कि टेनेंट। ऑप्शन सी है जमींदार और ऑप्शन डी है शिकमी रैयत। तो आपको बताना है कि रैयत को कौन कर देता था। तो इसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, शिकमी रैयत। तो शिकमी रैयत वो कृषक थे जो कि रैयत और जोतदार से ज़मीन लेकर उस पर कृषि कार्य करते थे। तो अगर वो रैयत से ज़मीन लेते थे तो वो लगान भी रैयत को ही दिया करते थे। अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, जमींदार लोग अपनी संपत्तियां स्त्रियों के नाम क्यों कर देते थे? यानी कि why did zamindars give their assets to the women. तो ऑप्शन ए है स्त्रियों के नाम संपत्ति करने से अंग्रेज खुश होते थे, यानी कि the British were happy to do property in the name of women. B है स्त्रियां जबरदस्ती अपने नाम करवा लेती थीं, यानी कि women use to get their names forcefully. और ऑप्शन सी है स्त्रियों को संपत्ति पर कर नहीं लगता था, यानी कि the property of women was not taxed. और डी है स्त्रियों की संपत्ति नीलाम नहीं होती थी, यानी कि the property of women was not auctioned. तो आपको बताना है कि किस कारण से जमींदार लोग अपनी संपत्तियां हैं, अपने महाल जो हैं वो स्त्रियों के नाम कर देते थे। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब।
तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, स्त्रियों की जो संपत्ति होती थी, जो भी संपत्ति स्त्रियों के नाम होती थी तो उसकी संपत्ति को नीलाम नहीं किया जाता था। इसीलिए अपनी ज़मींदारी को बचाने के लिए जो ज़मींदार जिनकी नीलामी तय हो जाती थी वो अपनी संपत्ति स्त्रियों के नाम कर देते थे। क्वेश्चन नंबर सात है, पांचवी रिपोर्ट में कुल कितने पृष्ठ थे, यानी कि how many pages were there in the fifth report. तो ऑप्शन ए है एक हज़ार यानी कि वन थाउजेंड, बी है नौ सौ निन्यानवे यानी कि नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, सी है एक हज़ार दो यानी कि वन थाउजेंड टू और डी है एक हज़ार एक यानी कि वन थाउजेंड वन। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से वो कौन सी संख्या है जितने जिसके बराबर जो है पांचवी रिपोर्ट में पृष्ठ थे। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो आपने बिल्कुल सही अंदाज़ा लगाया, इसका उत्तर है सी, एक हज़ार दो पृष्ठ। तो यहाँ जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक बुक की शेप में पांचवी रिपोर्ट है, फिफ्थ रिपोर्ट है। उसके जो है यहाँ पे इसके अंदर जो पृष्ठों की संख्या है, जो पांचवी रिपोर्ट की ओरिजिनल वर्जन था उसमें वन थाउजेंड टू यानी कि एक हज़ार दो पेज थे। क्वेश्चन नंबर आठ है, पांचवी रिपोर्ट ब्रिटिश संसद में कब पेश की गई। यहाँ आप देख रहे हैं ये ब्रिटिश संसद का एक चित्र दिखाया गया है। तो इसमें जो पांचवी रिपोर्ट है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के नीतियों और उनके आचरण जो बंगाल में वो कर रहे थे उनके विरुद्ध जो आलोचनात्मक और उनकी जांच करने के लिए जो रिपोर्ट पेश की गई थी, वो पांचवी रिपोर्ट संसद में कब पेश की गई, यानी कि when was the fifth report tabled in the British Parliament. तो ऑप्शन ए है सन 1813 यानी कि ईयर 1813, ऑप्शन बी है सन 1803 यानी कि ईयर 1803 और सी है सन 1823 यानी कि ईयर 1823 और डी है सन 1800 यानी कि ईयर 1800। तो आपको बताना है कि किस सन में जो है ये रिपोर्ट, पांचवी रिपोर्ट जो है वो ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है 1813 यानी कि ईयर 1813। तो 1813 में ब्रिटिश संसद में ये रिपोर्ट जो है वो पेश की गई थी। क्वेश्चन नंबर नौ है, पांचवी रिपोर्ट पेश करने के पीछे ब्रिटेन के विभिन्न वर्गों की क्या मंशा थी, यानी कि what was the intention of different sections of Britain to present the fifth report. तो ऑप्शन ए है ब्रिटेन में कई व्यापारी समूह भारत और चीन के साथ व्यापार में हिस्सा चाहते थे, यानी कि many merchant groups in Britain wanted a share in trade with India and China. B है ब्रिटेन के उद्योगपति ब्रिटिश विनिर्माताओं के लिए भारत का बाजार खुलवाने के लिए उत्सुक थे, यानी कि British industrialist were eager to open India's market to British manufacturers. और सी है कई राजनीतिक समूह चाहते थे कि बंगाल विजय का लाभ संपूर्ण ब्रिटेन को मिलना चाहिए, ना कि सिर्फ कंपनी को, यानी कि many political groups wanted that the profit of Bengal victory should be given to the whole of Britain and not only to the company. और डी है उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो आपको बताना है कि पांचवी रिपोर्ट पेश करने के पीछे ब्रिटेन के विभिन्न वर्गों की क्या मंशा थी, क्या इच्छा थी, तो उसके लिए आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर सही है। तो आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव, यानी कि ये तीनों ही ऑप्शन ए बी सी सही हैं। अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, नीलामी के बाद नए खरीदार के लोगों को रैयत खेतों में क्यों नहीं घुसने देती थी, यानी कि after the auction why did not the people of new buyer allow the raiyat to enter the fields. तो ऑप्शन ए है रैयत को अपने खेत खोने का डर था, यानी कि the raiyat feared losing his field. और बी है रैयत को जोतदार बहका देते थे, यानी कि the tenant use to mislead the raiyat. और सी है रैयत के ऊपर पुराने जमींदार का दबाव रहता था, यानी कि the old zamindar was under pressure on the raiyat. और ऑप्शन डी है रैयत का पुराने जमींदार के साथ भावनात्मक संबंध था, यानी कि the raiyat had an emotional connection with the old zamindar. तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर जो है इस घटना को सही ठहराता है, यानी कि इसका सही जवाब है। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, रैयत का अपने पुराने जमींदार के साथ एक इमोशनल टच यानी कि भावनात्मक संबंध होता था, और वो जो जमींदार था उसको अपना सर्वस्व मानती थी, अपना राजा मानती थी, स्वामी मानती थी और स्वयं को उसकी प्रजा मानते थे। और वो सोचते थे कि जमींदार को हटा देने का से उनका पर्सनल जो है, जैसे कोई उनका अपने व्यक्ति के साथ कोई नुकसान हो रहा है, इस तरह से उनका एक अटैचमेंट था, जिस इस वजह से जो है वो पुराने ज़मींदार के साथ ही जुड़े रहना चाहते थे। इसलिए पुराने ज़मींदार को जो है विस्थापित करना इतना आसान नहीं होता था। इसके साथ ही ये क्विज समाप्त हुई। आपने जो इसको अपना कीमती समय दिया उसके लिए आपका धन्यवाद। अपना स्कोर कैलकुलेट कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको कितने नंबर मिले हैं दस में से। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक का बटन दबाएं और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दें। धन्यवाद।